हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे ट्रेडिशनल गुजराती Gol keri nu athanu और वो भी बिना गैस चलाए, जिसका स्वाद आपको नानी दादी के हाथों को याद करा देगा। और अचार को क्या सर्दी लग जाती है जो इसके साथ ऐसा कपड़ा बांध दिया, क्या है इसका सीक्रेट? तो ये वीडियो में हम सारे सीक्रेट देखेंगे और इसे कैसे लंबे समय तक स्टोर किया जाता है, कैसे इसका परफेक्ट मसाला बनाया जाता है और कैसे इसको हमें बॉटल में भरना है और किस तरह से इसको निकालना है, सारे सीक्रेट। तो फिर नानी दादी के हाथों की तो याद आ ही जाएगी। अगर आपको मेरी मेहनत अच्छी लगती है और चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बाजू में दिख रही बेल आइकन को ऑल प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो यहाँ पर हमने कच्चे आम लिए, वो भी कौन से, देसी वाले। अब हम इसको धोकर मीडियम टुकड़े कर लेंगे, ज़्यादा छोटे टुकड़े हमें नहीं करने हैं। आपको ये रेसिपी अगर पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। यहाँ पर हम कैरी के टुकड़ों को एक स्टील के बर्तन में ले लेंगे, इसे हमें एल्यूमिनियम के बर्तन में नहीं लेना है। अब स्वाद अनुसार नमक ले लेंगे और आधा चम्मच हल्दी पाउडर लेकर इसे बहुत अच्छे से मिक्स करके कुछ दो दिन के लिए हम रख देंगे और हर तीन तीन घंटे के अंदर हम इसे इस तरह से मिक्स करेंगे। तो दो दिन के बाद आप देख सकते हो कि कैरी का कलर थोड़ा सा चेंज हो चुका है। अब हम एक छन्नी के ऊपर इसे निकाल कर कुछ एक घंटे के लिए ऐसे रख देंगे ताकि इसका सारा खट्टा पानी निकल जाएगा। इसे भी आप वेस्ट ना होने दें, कोई भी दूसरा अचार बनाते हो ना, उसमें ये कैरी के रस का काम आपको आ जाएगा। और इस तरह से हमें रखकर इसका सारा पानी निकाल देना है। कोई भी कॉटन के कपड़े के ऊपर एक एक कैरी को खुला करके हमें बिना धूप में इसको घर के अंदर ही चौदह से पंद्रह घंटे के लिए खुला रख देना है। यहाँ पर हमें पंखे की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपने नमक अच्छे से इसमें डाला होगा तो ये कैरी में बास नहीं आएगी, वरना ये कैरी में बास आएगी। और कैरी के टुकड़ों को हमें खुला खुला ही रखना है। एक किलो हमने कैरी के टुकड़े लिए हैं तो एक किलो हम यहाँ पर गुड़ को बारीक कट करके लेंगे। आप चाहे तो कद्दूकस करके भी ले सकते हो। यहाँ पर एक बर्तन में हमने सवा कप धानाना कुरिया, जिसे धनिया की दाल भी कहा जाती है, वो लिया है। ये आपको मार्केट में इजीली मिल जाएंगे और इसका ही मेन यहाँ पर जादू होता है। दो चम्मच हमने राई की दाल, दो चम्मच हमने मेथी की दाल भी ले ली है और साथ में एक चम्मच काली मिर्च के दाने, एक चम्मच से थोड़े से कम उतने हमने लौंग ले लिया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर भी ले लिया है। और यहाँ पर एक कप से थोड़ा सा कम उतना हमने तेल को गरम करके ये मसाले के ऊपर डाल दिया और इसे ढककर हम कुछ ठंडा हो जाए तब तक ऐसे ही रहने देंगे ताकि सारा मसाला जो है तेल में अच्छे से मिक्स हो जाएगा और सारा फ्लेवर एक दूसरे में मिक्स हो जाएगा। उसके बाद ठंडा हो गया तब हमने यहाँ पर चार चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ले लिया है। अब सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर गुड़ के साथ हम पहले कैरी को ऊपर रख देंगे। यहाँ पर बर्तन हमें कोई भी स्टील का ही यूज़ करना है, एल्यूमिनियम का नहीं करना है।
अब ये कैरी के टुकड़े के ऊपर सारा मसाला हम इस तरह से फैला देंगे। यहाँ पर मैंने एक किलो जो कैरी लिए ना, इससे ये पूरा अचार बनते जा रहा है। और एक किलो कैरी है तो एक किलो गुड़ है और इतना मसाला है तो आप देख सकते हो कि कितना सारा अचार बन जाएगा। इसे हम दो से तीन दिन तक ऐसे ही रख देंगे और हर तीन चार घंटे के अंदर इस तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारा गुड़ जो है मसाले के साथ मिक्स होते जाएगा। और आप देख सकते हो कि दो दिन के बाद इसका कितना प्यारा कलर आ चुका है। मैंने इसे टोटल तीन रात के लिए रहने दिया और हर तीन चार घंटे के बाद मैंने इसे मिक्स कर दिया है और कांच की बोतल को गर्म पानी में धोकर सुखा के फिर इसको बॉटल के अंदर भरा जाता है ताकि हमारा अचार सालों साल ख़राब ना हो। और जब भी हम अचार निकालें तब सूखे चम्मच से निकालेंगे तो अचार हमारा बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। जो भी हमें हफ्ते भर के लिए खाना है उसे एक छोटी सी बॉटल में निकाल लेना है। अब तो यहाँ पर हमने अचार को तो भर लिया, पर अगर हमें बारिश के सीज़न में इसके ऊपर अगर फंगस लगने का डर लगता है तो इस तरह से कॉटन के कपड़े को आप फिट बांध देंगे तो इसके ऊपर कोई फंगस लगने का भी डर नहीं होता। ये हमारे नानी दादी का ट्रिक है, इसे ज़रूर से फॉलो करिए। तो जल्द मिलेंगे और नए वीडियो के साथ।